Hello everyone, I am Dharmendra, trainer of AiHouse India. आज हम Background Wall Ceiling Module के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, तो सेम प्रोसेस को हम अभी AiHouse में क्रिएट करेंगे और देखते हैं। तो अब हम चलते हैं इसके इंटरफेस पे। ये इंटरफेस हमारा है जिसमें हम एक रूम को क्रिएट किए हुए हैं। अब हम चलते हैं रोमिंग मोड में और इसी वॉल पे हम एक वॉलपेपर को ड्रैग करके क्रिएट करेंगे। यहाँ से हम एक वॉलपेपर ले लिए हैं और हम इसे ड्रैग करेंगे और जैसा कि आप देख रहे होंगे ये वॉल पे टेक्सचर लगा हुआ है। अब इसी पे हम Background Wall को एक प्रोफाइल क्रिएट करेंगे और उस पर देखते हैं। तो हम सीलिंग में आते हैं। अब फिर हम वॉल पे क्लिक करते हैं। वॉल पे क्लिक करके Background Wall पे आ गए हैं डिज़ाइन में। अब देख रहे होंगे जो हमने वॉलपेपर को क्रिएट किया था ये हाइड हो गया है। अब यहाँ पे हम एक रेक्टेंगल को क्रिएट करेंगे और उससे हम वॉल से कुछ ऑफसेट देंगे, हंड्रेड एम एम या फिफ्टी एम एम जो दे सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं थिकनेस इसकी शो होगी। यहाँ से हम फिफ्टी या हंड्रेड जो भी वैल्यू है पुट कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे फिफ्टी एम एम की थिकनेस हो गई है। अभी हम हंड्रेड करके इंटर कर दिए हैं, वो हंड्रेड एम एम की थिकनेस हो गई है। और जिस एरिया को आप क्लिक करके जनरेट थ्री डी प्लान करेंगे वो एरिया हाइड हो जाएगी और टेक्सचर आपको शो होने लगेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी जो फर्स्ट लेयर होती है वो हाइड हो जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और जो हमने यहाँ पे क्रिएट किया है प्रोफाइल हंड्रेड एम एम की, यहाँ पर जो टेक्सचर लगा है इसे भी हम क्लिक करके दिखाते हैं। यहाँ पे हम जनरेट थ्री डी प्लान किए तो इसकी जो फर्स्ट लेयर है ये ऑफ हो जाएगी और इसके बैकग्राउंड में क्या मटेरियल्स लगा है वो शो होने लगेगा। इसी तरह आप भी Background Wall पे जो डिज़ाइन है उसके पीछे जो टेक्सचर है उसे ऑन ऑफ करके देख सकते हैं। Thank you for watching.